नमस्कार, Hamari Rai में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव। ऐसे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा ही चुनावी अंदाज में रहते हैं और उनके हर बयान, हर फैसले, हर रैली, हर दौरे से लगता है कि ये चुनाव की तैयारी है। पिछले चार साढ़े चार सालों में देश के सूबों में हुए विधानसभा चुनावों में उन्होंने भाजपा के पक्ष में ताबड़तोड़ रैलियां की और सभाएं की, यहां तक कि उपचुनाव में भी जोर आजमाइश कर ली। देश ने इससे पहले किसी भी प्रधानमंत्री को विधानसभा चुनावों के लिए इस कदर प्रचार में जुटे नहीं देखा और अब एक बार फिर पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों की घोषणा हो गई है, फिर इसके बाद आम चुनाव भी आ जाएंगे। ऐसे में लाजिमी है कि मोदी जी फिर भाजपा के पक्ष में माहौल बनाने में जुट जाएंगे। पिछली बार तो यूपीए शासन की नीतियों की नाकामी गिनाकर सत्ता में आना आसान हो गया था, लेकिन इस बार तो परीक्षा मोदी सरकार की ही है। भाजपा सरकार के चार सालों में महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार सब पर सवाल उठे, लेकिन सबसे अधिक असंतोष किसानों के बीच देखने को मिला। इन बरसों में अपनी मांगों और सरकार की बेरुखी के विरोध में किसान पूरे देश में अलग-अलग वक्त पर सड़कों पर उतरे, आंदोलन किया और अपनी नाराजगियों के साथ किसी तरह घर वापस लौट गए। मोदी जी ने बजट में गांवों और किसानों को प्राथमिकता देने की कोशिश की, फसलों का समर्थन मूल्य बढ़ाने का ऐलान किया, कर्ज माफी की बात भी कही, लेकिन इन ऐलानों और घोषणाओं का जमीनी स्तर पर असर नहीं हुआ तो किसानों की नाराजगी बरकरार रही। इसीलिए अब मोदी जी ने किसानों को भावनात्मक तौर पर लुभाने की कोशिश की है। पिछले दिनों हरियाणा में deenbandhu sir chhotu ram के पैतृक गांव सांपला में उन्होंने उनकी चौंसठ फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया और इस मौके पर किसानों के साथ-साथ जाट समुदाय को भी साधने की कोशिश की। गौरतलब है कि हरियाणा में आरक्षण की मांग पर जाटों के आंदोलन ने भाजपा सरकार को परेशानी में डाल दिया था और इसीलिए सरकार उन्हें अपने साथ लेने की तमाम कोशिशें कर रही है। सर छोटू राम की प्रतिमा अनावरण के बहाने मोदी जी ने कई महापुरुषों की तरह उन्हें भी भाजपा के खाते में डालने की कोशिश की और कहा कि छोटू राम जैसी महान शख्सियत को एक दिशा में सीमित नहीं रखना चाहिए। हमारी सरकार ऐसे शख्स का मान बढ़ाने का काम कर रही है। इसके बाद उन्होंने बताया कि उनकी सरकार किसानों का कितना भला कर रही है। मोदी जी ने शायद सर छोटू राम की उस टिप्पणी को पढ़ा होगा जो उन्होंने जाट गजट नामक अखबार में किसानों की दुर्दशा पर की थी। उन्होंने लिखा था कि लोग किसानों को अन्न का देवता कहते हैं, लेकिन ये नहीं देखते कि किसान को भोजन मिल पाता है या नहीं। ये दुनिया का सबसे बड़ा आश्चर्य है कि जो किसान अन्न उपजाता है वही भूखा रह जाता है। फिर चेतावनी देने के अंदाज में वे लिखते हैं कि मैंने सभी राजाओं, नवाबों और हिंदुस्तान की सरकार को कहा है कि किसान को इतना भी मत सताओ कि वो उठकर खड़ा हो जाए।
दूसरे लोग अगर सरकार से नाराज होते हैं तो वे किस वे कानून तोड़ते हैं, लेकिन अगर किसान नाराज हुआ तो वो न सिर्फ कानून तोड़ेगा बल्कि सरकार की रीढ़ भी तोड़ देगा। सर छोटू राम की ये टिप्पणी आज भी शब्दशः सही मालूम होती है और मोदी जी को अब सरकार की रीढ़ बचाने की चिंता सता रही है। लेकिन सर छोटू राम के बहाने उन्होंने किसानों और जाटों को साधने में फिर संकीर्ण मानसिकता से काम लिया है और आलोचना का वे शिकार हो गए। दरअसल प्रधानमंत्री कार्यालय से एक ट्वीट हुआ जिसमें मोदी जी के हवाले से कहा गया कि ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे किसानों की आवाज़ जाटों के मसीहा, कोट कर करके बोल रहा हूं, जाटों के मसीहा रहबरे आजम deenbandhu sir chhotu ram जी की इतनी भव्य प्रतिमा का अनावरण करने का अवसर मिला। ये सही है कि छोटू राम जी अविभाजित पंजाब प्रांत के बहुत बड़े लोकप्रिय और दूरदर्शी नेता थे। एक ओर उन्हें दीनबंधु कहा गया, दूसरी ओर अंग्रेजों ने उन्हें सर की उपाधि से नवाजा, उन्हें पंजाब सरकार का मुखिया बनने का मौका मिला, लेकिन बावन प्रतिशत मुस्लिम आबादी के कारण उन्होंने किसी मुसलमान को मुखिया बनाने की पेशकश की और खुद मंत्री बने, बने रहे। सांप्रदायिक सौहार्द के प्रति उनके ऐसे समर्पण के कारण मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा दोनों की मनमानी सर छोटू राम के आगे नहीं चली। ऐसे महान व्यक्तित्व को मोदी जी ने जाटों का मसीहा कहा तो उनकी खूब आलोचना हुई और पीएमओ को ये ट्वीट हटाना पड़ा। महान लोगों पर किसी एक धर्म या जाति या वर्ग का एकाधिकार नहीं रहता है, क्योंकि महान बनने के लिए ऐसी संकुचित मानसिकता को छोड़ना पड़ता है। मोदी जी ने सोचा होगा कि सर छोटू राम को जाटों का मसीहा बताकर वे खुद भी जाटों के करीबी हो जाएंगे, लेकिन अभी तो ये दांव उल्टा पड़ गया है। अब देखना यह है कि किसानों को लुभाने का दांव कितना चल पाता है। वैसे इसी इकतीस अक्टूबर को वे सरदार पटेल की भी विशाल प्रतिमा का अनावरण करेंगे। कांग्रेस से पटेल को छीनने की कोशिश मोदी जी कर चुके हैं। अब उनके व्यक्तित्व को वे कितने किन दायरों में कैद करते हैं ये समय बताएगा। तो Hamari Rai में आज बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।